और उनमें बड़ा दिक्कत होती है हम लोग भी बहुती स्ट्रेस पहते हैं तनाव में इसे कहते हैं होता ना चश्मा निकाले आपके यूँ कोड़ते हैं तुना इसे करने माद पुरी लब हैं कि चच्चा को देख रहा हूँ कि बतीजे को देख रहा हूँ समझ में तब आता है अदरवें समझ में नहीं आता है कोड सच्चन खड़े हैं क्यों? क्योंकि all six eyes muscles छे मासपेशिया जाए वो एक साथ काम करती है तब जाके हम vision कहते हैं तो all the six eyes muscles are getting stressed at that time if it is continuing stressed then the vision क्या हो जाता है decrease हो जाता है अगर उस समय इसको लेते हैं जैसे बच्चे को दे हैं या आप खुद ले बहुत तनावनी है और आखों की तकलीफ है तो all the six eyes muscles is getting good amount of the nourishment इतना बढ़िया उसमें जाता है कि मैं पूछिये मादा और वो बिलकुत ताजा हो जाता है लेकिन खाने से पहले दरा थन्दे पाई सब्रू ली बिया हमकों मुँमें पानी डाली और फिर थन्दे पानी के छीटे ला दा लिए पांसाथ आठ दफल लेने के बाद अब उसके बाद इसको रात को सोने से पहले एक या दूर डिपेंट करता है किसको देते हैं और एक किलास बढ़िया, दूर गाय का मिल जाए तो बहुत अच्छा है, तो गाजर का रस मिल जाए तो अच्छा नहीं, अनार का रस मिल जाए, तो अच्छा है उसके साथ में लिए आप हफ़े दर दिन पर दर दिन लेकरे लिए किसी भी एज के प्रूप के आथों में कत्नी चमा को कत्नी फाइदा मिलता है ठीक है? ठीक्स अलॉट मैंसे बता हूँ अब मुझे यहारू करना चाहिए आप समय बहुत जाओ